जा रहे हैं, उसका लिखो भाई, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। अब हमारा पांचवा टाइप आ गया, पांचवें टाइप में हम लोग पहुंच गए अदर रिएक्शंस, ठीक है। पांचवा टाइप आ गया अदर रिएक्शंस, और पांचवें टाइप में अदर रिएक्शन में एक ही, आ, दो रिएक्शन है। सबसे पहले हम लोग लेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Cannizzaro's reaction. फटाफट लिखो इसको, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है Cannizzaro's reaction, another name reaction, another name reaction, ठीक है। अदर रिएक्शन में Cannizzaro's reaction, और फटाफट Cannizzaro's का डिस्क्रिप्शन लिख लो भाई फटाफट, है ना। Cannizzaro's का डिस्क्रिप्शन लिख लो आप फटाफट, ठीक है। लिखो आप लोग, aldehyde, aldehydes, aldehydes which do not have, aldehydes which do not have alpha H, ये लो भाई अल्फा H नहीं वाले, ठीक है, undergoes self, self oxidation, self oxidation and reduction, है ना। और सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन को क्या बोलते हैं बताना जरा। हम्म, एक मॉलिक्यूल एक ही टाइम पे ऑक्सीडेशन भी हो रहा हो रिडक्शन भी हो रहा हो, उसको क्या बोलते हैं? जनरल टर्म है बताओ। डिस्प्रपोर्शनेशन, Dish नहीं नहीं नहीं, डिस्प्रपोर्शनेशन, इस टर्म को याद कर लो।
Redox reaction.
एक ही मॉलिक्यूल का डिस्प्रपोर्शनेशन, एक ही मॉलिक्यूल का एक साथ साइमल्टेनियसली एक ही रिएक्शन में एक ही मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हो रहा हो, है ना, एक ही टाइप के मॉलिक्यूल का, तब उसे हम बोलते हैं डिस्प्रपोर्शनेशन, यानी कि सेल्फ ऑक्सीडेशन और सेल्फ रिडक्शन, ठीक है, इन द सेम रिएक्शन, उसको हम बोल, उसको बोलते हैं डिस्प्रपोर्शनेशन। ऑन हीटिंग, हीटिंग किसके साथ करते हैं? विद कॉन्सेंट्रेट एल्कली, ये लो भाई, विद कॉन्सेंट्रेट एल्कली। कौन कौन से ले सकते हैं? कॉन्सेंट्रेट NaOH ले सकते हैं, कॉन्सेंट्रेट KOH ले लो, कोई सा भी ले लो, ठीक है। इनके साथ हीटिंग करते हैं तो अब एल्डोल से क्या क्या डिफरेंट हो गया बताना जरा। एल्डोल से क्या क्या, एल्डोल में, एल्डोल में Aldehyde और कीटोन दोनों देते हैं, ये फिक्स हो गया, ओनली Aldehyde. देखो मैच करते जाओ, इसमें पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ये केवल एल्डिहाइड्स देते हैं, वहां अल्फा एच होना चाहिए था, यहाँ do not have alpha H, ठीक है। वहां, वहां क्या हो रहा था, कंडेंसेशन हो रहा था ओवरऑल, यहाँ क्या हो रहा है, सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन। वहां डाइल्यूट अल्कली चाहिए था कि, अ, अ, कॉन्सेंट्रेट, बताना जरा। हम्म, बोलो भाई, वहां डाइल्यूट, यहाँ क्या चाहिए, यहाँ क्या चाहिए, कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट।
Dilute concentrate.
तो four points of difference, four points of difference between Cannizzaro's and aldol, आप लोग नोट कर लो, four points of difference between Cannizzaro's and aldose. वहां Aldehyde कीटोन दोनों, लेकिन यहाँ फिक्स है ओनली Aldehyde. कौन से Aldehyde, अल्फा एच नहीं होना चाहिए। दूसरा यहाँ पर डिस्प्रोपोर्शनेशन हो रहा है। तीसरा यहाँ पर कॉन्सेंट्रेटेड अल्कली चाहिए, ठीक है। तो अब ये रिएक्शन कैसे होगी, प्रोडक्ट कैसे बनेगा, वो हम देखते हैं, है ना। आप लोग लिखते जाइए। जैसे हमने लिया, ये हमने कोई भी एक एग्जांपल बताओ जिसमें अल्फा एच नहीं होता, बोलो। ये मैंने कौन सा Aldehyde लिखा है बताना जरा, है तो सही कोई ना कोई तो। ये मैंने कौन सा Aldehyde लिखा है बोलो। हम्म,
Acetaldehyde.
Formaldehyde.
Formaldehyde है भाई, सबसे छोटा, सबसे छोटा एच सी एच ओ जिसको लिखते हैं, ये देख लो एच सी एच ओ को इस तरह से लिखते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा हो गया, फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है। ये मैंने लिया फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है। अब फॉर्मेल्डिहाइड की कॉन्सेंट्रेट एच एन ए ओ एच की प्रेजेंस में इसकी करेंगे हम लोग हीटिंग, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, सेल्फ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। अब देख लो प्रोडक्ट बनाने की ट्रिक, सेल्फ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन को आप लोग याद रखेंगे और प्रोडक्ट आप इस तरह से बनाएंगे, एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन कराएंगे और एक मॉलिक्यूल का रिडक्शन कराएंगे। अब आप लोग मुझे बताइए Aldehyde का रिडक्शन कराने से क्या बनता है, बताओ। Aldehyde का रिडक्शन कराने से क्या बनेगा? Aldehyde लिया है ना हमने, एक Molecule का नहीं, Aldehyde का रिडक्शन वो तो ऑक्सीडेशन से बनेगा, देखो वो ऑक्सीडेशन से बनेगा, Aldehyde के रिडक्शन से क्या बनेगा?
Carboxylic acid.
हम्म, बताओ, Aldehyde का रिडक्शन से क्या बनेगा बताओ, जल्दी करो, एक हमने चैप्टर में पढ़ा तो है। यस, हम्म,
Alcohol.
Alcohol.
Alcohol बनेंगे भाई, अल्कोहल बनेंगे। ये सीरीज को समझ लो, ये सीरीज को समझ लो। अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराया, प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराया, बन गया Aldehyde, इसका भी ऑक्सीडेशन कराया, बन गया कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। अब ये तो ऑक्सीडेशन की सीरीज हो गई। अब रिडक्शन की सीरीज देख लो, इसका रिडक्शन कराया तो कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन कराया तो Aldehyde, और Aldehyde का रिडक्शन कराया तो अल्कोहल। अब इसको चेक कैसे करोगे? Aldehyde की केमिकल रिएक्शन में देखना, रिडक्शन केमिकल रिएक्शन में हमने अल्कोहल बनाया है। दूसरा, अल्कोहल की प्रिपरेशन रिएक्शन में देखना, Aldehyde के रिडक्शन से अल्कोहल हमने बनाया है। बात समझ में आई? इस सीरीज को रखना याद, ठीक है। अब Aldehyde हमने लिया है, एक मॉलिक्यूल का हम लोग रिडक्शन कराएंगे, एक मॉलिक्यूल का रिडक्शन कराएंगे तो वो हो गया प्राइमरी अल्कोहल में कन्वर्ट। ये एक कार्बन का Aldehyde हमने लिया है तो एक कार्बन का अल्कोहल कौन सा है? सी एच थ्री ओ एच। ये लो भाई, Aldehyde के दो मॉलिक्यूल थे, एक, एक मॉलिक्यूल का हमने रिडक्शन करा दिया, ये लो इसका हमने करा दिया यहाँ पर रिडक्शन, ठीक है, इसका रिडक्शन करा दिया, बन गया यहाँ पर अल्कोहल। ये और दूसरे का ऑक्सीडेशन करा देंगे तो क्या बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड का सोडियम सोल्ट। हमने यहाँ पर NaOH लिया है ना, तो उसका सोडियम सोल्ट बनेगा। अब एक कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड होता है फॉर्मिक एसिड, उसका सोडियम सोल्ट है सोडियम फॉर्मेट। ये लो, ये क्या बन गया, सोडियम फॉर्मेट सोल्ट बन गया ये, है ना। तो क्या बना भाई बताना जरा, सेल्फ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हो गया। देखो इसका फॉर्मेल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल लिए, एक का रिडक्शन एक का ऑक्सीडेशन, सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन, है ना। तो Aldehyde हमने लिया, यहाँ पर Aldehyde लिया, उसका रिडक्शन, रिडक्शन से क्या बना, अल्कोहल बनाना है हमें, ठीक है। और ऑक्सीडेशन से क्या बनाएंगे आप लोग बताना जरा, उसके कार्बोक्सिलिक एसिड का सोडियम या पोटेशियम सोल्ट, सोडियम या पोटेशियम सोल्ट जो भी लेंगे वो, ये दोनों प्रोडक्ट होंगे सेल्फ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के, ठीक है। अब आप लोग फटाफट एक रिएक्शन लिखो, बेंजल्डिहाइड की लिखो, यही रिएक्शन बेंजल्डिहाइड की रिएक्शन लिखो। सबसे पहले देखो वो cannizzaro reaction देगा या नहीं देगा, और फिर उसके प्रोडक्ट बनाओ फटाफट, जल्दी से करो कॉपी के अंदर, हमारी मीटिंग कटने वाली है, जल्दी फास्ट। बेंजल्डिहाइड सोडियम सॉल्ट, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग रिडक्शन का करा देते हैं। रिडक्शन में कुछ नहीं करना आपको, ध्यान रखो ये जो CHO है ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, जो आर जो CHO group है वो देखो यहाँ पर, ये जो CHO group है ये कन्वर्ट हो जाएगा CH2OH में, और आपको कुछ ही नहीं करना है ना। तो ये जो CHO है ना इसको पकड़ लो, इसका रिडक्शन होगा तो क्या बन जाएगा, प्राइमरी अल्कोहल बन जाएगा CH2OH, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ये बेंजाइल अल्कोहल बन गया आपका, बेंजाइल अल्कोहल हो गया। और ये कौन सा प्रोडक्ट है, रिडक्शन का प्रोडक्ट है ये, ठीक है, ये रिडक्शन का प्रोडक्ट है, रिडक्शन प्रोडक्ट, ये लो भाई, ये रिडक्शन प्रोडक्ट है। अब ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट क्या बनाएंगे आप लोग, अब आपको कुछ ही नहीं करना, आप इतना ध्यान रखो ये जो CHO है उसको किसमें कन्वर्ट करना है, COONA, या यहाँ पर पोटेशियम ले रहे हैं तो COOK, है ना, कार्बोक्सिलेट इसमें कन्वर्ट करना है आयन में, तो आपकी बेंजीन रिंग तो एज इट इज रहेगी, ठीक है, इससे एक जोड़ना है COO, और यहाँ पर पोटेशियम लिया है तो K प्लस और ये लो। अब ये बन गया सोल्ट बेंजोइक एसिड का, बेंजोइक एसिड का सोल्ट है ये, तो इसको बोलेंगे पोटेशियम बेंजोएट। क्या बोलेंगे, पोटेशियम बेंजोएट। ये लो, ये क्या है, ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट है। ये लो भाई, अब आपको मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए Cannizzaro's reaction कराने में, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आपने प्रोडक्ट बनाया, अब मुझे फटाफट बताओ मुस्कान, इस रिएक्शन में क्या हो रहा है बताओ फटाफट मुझे बताओ, डेफिनेशन के पॉइंट्स बताओ मुझे, हमने जो अंडरलाइन किया है वो बताओ फटाफट मुस्कान। ये रिएक्शन कौन देते हैं,
Aldehyde.
Aldehyde देते हैं। कौन से Aldehyde? अल्फा एच होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
नहीं होना चाहिए अल्फा एच।
नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, ठीक है। सेल्फ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन होना चाहिए। और लास्ट पॉइंट क्या है, एल्कली कैसा चाहिए, कॉन्सेंट्रेट या dilute? Yes yes, concentrated alkali चाहिए, ठीक है, ठीक है।
Concentrated.
तो ये हो गया। अब आप एक Aldehyde और Aldehyde का रिडक्शन करा के अल्कोहल बनेगा, Aldehyde का ऑक्सीडेशन कार्बोक्सिलिक एसिड का सोल्ट बनेगा, डिपेंड करता है पोटेशियम ले रहे हैं कि सोडियम, ठीक है। आपको इस तरह से Cannizzaro's Reaction करानी है। ये हो गई हमारी कैनिजारोज। अब कैनिजारोज क्या है कि इतनी आसान नहीं है जितनी आप लोग समझ रहे हो। यहाँ भी कुछ कुछ चक्कर है। जैसे पहला चक्कर है यहाँ पर, पहला चक्कर है यहाँ पर क्रोस्ट कैनिजारोज, वही बात एल्डोल वाली, क्रोस्ट Cannizzaro's Reaction. ये लो भाई, क्रोस्ट Cannizzaro's Reaction कैसे होगी? क्रोस्ट Cannizzaro's Reaction उसको बोलते हैं जिसमें डिफरेंट है ना, यानी कि आ, एक तो एक तो फिक्स होता है इसमें फॉर्मेल्डिहाइड प्लस में दूसरा हम कोई भी ले लें प्लस अदर Aldehyde. ये लो भाई, फॉर्मेल्डिहाइड का यदि किसी दूसरे Aldehyde के साथ कराते हैं तो उसको बोलते हैं क्रोस्ट कैनिजारोज, ठीक है। अब यहां पर जैसे हमने फॉर्मेल्डिहाइड के साथ ये लिया, कौन सा ले लिया, ये ले लिया, अभी ऊपर वाले ही ले लेते हैं दोनों। ये लो, एक बेंजल्डिहाइड प्लस में एक ले लिया हमने कौन सा, फॉर्मेल्डिहाइड। अब आपको यहां पर पता है क्या डाउट आएगा, बताओ क्या डाउट आना चाहिए आपको यहां पर, बताओ।
तो अल्कोहल किसका बनेगा और कार्बोक्सिलिक एसिड।
हाँ यस, कार्बोक्सिलिक एसिड किसका बनेगा, अल्कोहल किसका बनेगा। तो यहां पर एक वो है ट्रिक है, ट्रिक ये है कि हमेशा फॉर्मेल्डिहाइड, अब यहां पर देखो फॉर्मेल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन है ना वो बहुत इजी होता है, इसलिए फॉर्मेल्डिहाइड का हमेशा ही ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है। ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट किसका बनेगा, यानी कि आप यहां पर लिख सकते हो, आप यहां पर लिख सकते हो HCHO will always form oxidation product. ये लो भाई, ये आपके लिए यहां पर एक टिप हो गया। क्या क्या हो गया, क्या हिंट हो गया कि HCHO हमेशा यहां पर ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट बनाएगा। अब आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है, है ना। दूसरे को करा दो रिडक्शन, दूसरे को हमने रिडक्शन कराया और इसको CH2OH में कन्वर्ट किया। ये देखो छोटी सी ट्रिक है और कुछ ही नहीं है। और इसका हो गया सोडियम लिया है ना, ये लो, इसका ये सोडियम फॉर्मेट और ये बेंजाइल अल्कोहल बन गया। कोई दिक्कत है आपको किसी को? हम्म बताओ। तो ये हो गई हमारी क्रोस्ट कैनिजारोज, ठीक है। Is there any problem? बोलो, लिख लिया आपने?
हम्म,
यस सर, लिख लिया।
Yes.
Okay, good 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 good. चलते हैं आगे। अब एल्डोल में भी इंट्रामोलिकुलर था ना, तो यहां भी है भाई, ये थोड़ी ना उससे कम है। इंट्रामोलिकुलर, इंट्रामोलिकुलर कैनिजारोज, ठीक है, ठीक है। अब हमारे उसमें क्या है, ये हम सारा बियॉन्ड टेक्स्ट बुक चल रहे हैं, ठीक है। इंट्रामोलिकुलर कैनिजारोज, अब इसमें क्या है, इंट्रामोलिकुलर यानी कि एक ही मॉलिक्यूल में, आप समझ गए ना। ये देखो दो Aldehyde है भाई और दोनों के पास ही अल्फा एच नहीं है, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी बात है, एक का आप करा देंगे ऑक्सीडेशन, एक का आप करा देंगे रिडक्शन, है ना। और इस मॉलिक्यूल को बोलते हैं ग्लाइऑक्सेल, ग्लाइऑक्सेल, ठीक है। इसकी आप कॉन्सेंट्रेट, कॉन्सेंट्रेट NaOH के साथ कराएंगे हीटिंग, उसके साथ कराने से एक मॉलिक्यूल, एक CHO ग्रुप तो हो जाएगा अल्कोहल में कन्वर्ट, ये देखो, और दूसरा किसमें हो गया, कार्बोक्सिलिक एसिड के सोडियम सोल्ट में। ये लो, मैंने तो कुछ ही नहीं किया, CHO को एक को उसमें कर दिया, एक को इसमें कर दिया कन्वर्ट, ठीक है। और इस कोई भी जो कार्बोक्सिलिक एसिड का सोल्ट होता है उसको यदि हम लोग एसिड की प्रेजेंस में हीटिंग करते हैं तो क्या हो जाएगा, बताना जरा, ये तो आप लोग जानते हो। हम्म, वो जो एसिड है, सोल्ट की जगह वो एसिड है, वो एसिड उसका एसिडिफिकेशन हो जाता है और सोल्ट की जगह वो एसिड बन जाता है। ये लो, ये हमने देखा है ना कई पहले भी रिएक्शंस में। तो ये बन गया ग्लाइकोलिक एसिड, ग्लाइकोलिक एसिड। तो ये आपका इंट्रामोलिकुलर कैनिजारो, यानी कि एक ही मॉलिक्यूल में दो अलग-अलग Aldehyde में से एक का रिडक्शन हो रहा है, एक का ऑक्सीडेशन हो रहा है, ये हो गया इंट्रामोलिकुलर कैनिजारोज, ठीक है। तो ये हमारी थी Cannizzaro's reaction, ठीक है। आप इसका प्रोडक्ट फटाफट लिख लो, समझ लिया होगा आपने, है ना। ग्लाइकोलिक एसिड, ये हो गया हमारा क्रोस्ट कैनिजारोज, दो अलग-अलग ट्रिक आपको याद रखनी है। फॉर्मेल्डिहाइड का हमेशा ऑक्सीडेशन होगा। ये आपका हो गया नॉर्मल कैनिजारोज, बेंजल्डिहाइड के दोनों प्रोडक्ट, और ये आपकी कैनिजारोज की डेफिनेशन जिसमें आपने लिखा कि किसका क्या हुआ, ठीक है, किसका क्या हुआ। ओके, हम्म, तो ये आपने पकड़ लिया कि एक मॉलिक्यूल का रिडक्शन होकर के अल्कोहल बनेगा, दूसरे का कार्बोक्सिलिक एसिड का सोल्ट बनेगा, ठीक है, है ना। एक का अल्कोहल बनेगा, दूसरे का कार्बोक्सिलिक एसिड का सोल्ट बनेगा। ये लो, कार्बोक्सिलिक एसिड सोल्ट, ये यहां पर ट्रिक है। ओके, तो ये हो गया आ, ये।